ऑलराइट, सो दोस्तों very very good morning to all of you. फिर से एक बार मैं mitul mehta आप सबका आज के इस सेशन में हार्दिक स्वागत करना चाहता हूं। एंड, uh, इस सेशन की शुरुआत करूं उसके पहले आप सभी को, सारे के सारे हमारे व्यूअर्स को मकर संक्रांति की ढेर सारी शुभकामनाएं। अ, जिस तरीके से हम, अ, पतंग की डोर अपने हाथ में रखते हैं और हमारा पतंग बहुत ही नई ऊंचाइयों को हासिल करता है, बिल्कुल उसी तरीके से उम्मीद करते हैं कि finance की जो आपकी डोर है वो आपकी डोर आपके हाथ में रहे, रहे और आपकी जो wealth है वो नए-नए कीर्तिमान हासिल करे। इसी एक, अ, विश्वास के साथ, आशा के साथ और उस दिशा में आपको आगे बढ़ाने के लिए आज का सेकंड पार्ट हम यहाँ पे कर रहे हैं। नाउ ये जो फर्स्ट पार्ट है इसके अंदर हमने देखा था, अ, लॉन्ग टर्म के बारे में किस तरीके से स्क्रिप्ट सिलेक्शन वगैरह करें, क्या हमारा व्यू होना चाहिए, स्ट्रैटेजी, इसके ऊपर हमने पूरा डिस्कशन किया। अ, top to bottom analysis majorly हमने यहाँ पे किया था। ऑलराइट, एंड मैंने कुछ गिफ्ट के बारे में भी जिक्र किया था। तो ये जो गिफ्ट है ये मैं आज भी आपको मैं देने वाला हूँ। बट आज का जो हमारा पार्ट है, देखो बहुत सारे लोग ये, अ, मुझे हमेशा कहते हैं कि सर लॉन्ग टर्म यानी, अ, you know long term यानी हमने दो साल पाँच साल रख दिया। नाउ सबसे पहले, अ, देखो लॉन्ग टर्म को आप इ-, इस तरीके से देखिए कि सबसे पहले जो आपका व्यू है, जो आपका विजन है वो ऑलवेज बड़ा होना चाहिए। लॉन्ग टर्म में भले आप कोई स्टॉक दो साल पाँच साल दस साल के आप इन्वेस्ट करो या ना करो, लेकिन आपका जो व्यू है वो एक सिंपल होना चाहिए कि आपको अपना जो कैपिटल है, जो फंड है, जो रिटर्न है, उसके ऊपर जो आपको रिटर्न चाहिए वो कंपाउंडिंग चाहिए। ऑलराइट, मान लीजिए कि एक कैपिटल जो आपने यहाँ पे इन्वेस्ट किया, इस कैपिटल के ऊपर आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिला, तो ये प्रॉफिट को विड्रॉ करने की जगह पे इसको री इन्वेस्ट यहाँ पे करने की आ-, आदत आप यहाँ पे डालिए, सो that इससे आपका कैपिटल जो है वो इंक्रीज होगा। जितना बड़ा कैपिटल उतना बड़ा प्रॉफिट, जितना बड़ा प्रॉफिट उतना ही, अ, ज़्यादा री investment आप करोगे और ये ओवरऑल ये एक इकोसिस्टम यहाँ पे बन जाएगा। एंड यहाँ पे I always believe कि जब कभी भी आप investment करते हो, जब कभी भी आपका व्यू है वो बड़ा है, जब कभी भी आप कंपाउंडिंग के बारे में आप सोचते हो, तो कम से कम तीन साल और बेस्ट सजेशन is five years तक आपको आपका जो कैपिटल है वो विड्रॉ करने के बारे में नहीं सोचना चाहिए। इनफैक्ट इनिशियल लेवल के ऊपर <clears throat> आपको सिर्फ एक ही चीज़ के बारे में सोचना चाहिए कि न्यू investment हम क्या करें, कैसे करें, कितना करें, कब करें, कौन से स्टॉक में करें, कौन से सेक्टर में करें। तो ये है मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म। ऑलराइट, तो लॉन्ग टर्म में आप ट्रेडिंग, investment वो सारी चीज़ें ठीक है, लेकिन जो अभी मैंने बताया कि सबसे पहले हमारा जो व्यू है वो stock market में लंग-, लंबी गेम खेलने का होना चाहिए। सेकंड जो है वो यहाँ पे कंपाउंडिंग के ऊपर फोकस करना चाहिए। अब देखो कंपाउंडिंग जो है ना, एफ एंड ओ की कोई भी जो स्ट्रैटेजी है उसमें आप कंपाउंडिंग उतना नहीं कर पाओगे।
अगर आप मान लीजिए कि एक Trading Strategy है, आपने उसके ऊपर काम किया, let's say I have a trading strategy which is working in Nifty, मैं एक लॉट में मैं काम कर सकता हूँ, मैं दस लॉट में मैं कर सकता हूँ, एंड मान लीजिए कि मैं हज़ार लॉट में भी अगर मैं कर दूँ, लेकिन कहीं ना कहीं एक लेवल ऐसा आएगा कि जहाँ पे स्ट्रैटेजी फेल होना शुरू हो जाएगा। हाँ, ये मैं आपको बता दूँ, बहुत सारी स्ट्रैटेजीज ऐसी है जो मैं भी जानता हूँ, कुछ स्ट्रैटेजीज हज़ार लॉट में काम करती है लेकिन वो एक लॉट में काम नहीं करती। कुछ स्ट्रैटेजी ऐसी है जो एक लॉट में काम करती है लेकिन वो दस लॉट में काम क्यों नहीं करती। तो ये ये सारे you know this are the I would say continuous learning process और ये हमें देखना पड़ेगा। ऑलराइट, तो इसलिए कंपाउंडिंग के ऊपर आपको फोकस करना चाहिए। कंपाउंडिंग में आई थिंक इक्विटी में तो कोई बाउंडेशन नहीं है, तो एफ एंड ओ के लिए मेरा थम्स डाउन, लेकिन अगर आप कंपाउंडिंग करना चाहते हो इक्विटी इज मस्ट। एंड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पता है क्या है, अगर हम जेन्युइनली पैसे बनाना चाहते हैं तो जो न्यू investment है, नया जो investment है, ये हमारा सबसे ज़्यादा होना चाहिए। आप यहाँ पे पर डे पचास रुपये पर डे आप investment करो, नो प्रॉब्लम, लेकिन ये करो because this habit is going to make you some of the you know richest person in the world. ये आपको बना सकता है अगर आपने नया investment किया। ऑलराइट, एक सिंपल उदाहरण अगर मैं दूं, uh, यहाँ पे let me just try to open <clears throat> a simple power of, मैं यहाँ पे एक मैं ओपन कर देता हूँ, one minute, Groww S I P calculator. ये ग्रो एक ब्रोकर है, इनका एस आई पी कैलकुलेटर मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। ऑलराइट, हमारा S I P is intention नहीं है। अब मैं आपको एक सिंपल कैलकुलेशन में बताता हूँ। पाँच सौ रुपये अभी के लिए रखते हैं लमसम। ऑलराइट, मान लीजिए कि लमसम पाँच सौ रुपये मैं इन्वेस्ट करता हूँ, ये अभी के लिए ये टेन ईयर में मैक्सिमम कर देता हूँ। ये सिर्फ हमारे अंडरस्टैंडिंग के लिए है, ये कोई परफॉर्मेंस वगैरह ये वो एज सच कुछ यहाँ पे नहीं है। Alright, so just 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 look at this part. Alright, अगर आप सिर्फ एक बार आप यहाँ पे investment करते हैं, ऑलराइट, पाँच सौ रुपये लमसम आपने सिर्फ जीवन में एक बार किया, तो ये पैसा at you know highest speed and for the highest tenure it can become one lakh eighty thousand. Alright, एक लाख अस्सी हज़ार बन सकता है। लेकिन यही जब आप पाँच सौ रुपये आप investment करते हो, ऑलराइट, यही पाँच सौ रुपये आप हर मंथ आप investment करते हो, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो वैल्यू है it is growing up to three times. Alright, तो ये है पावर आपके रिकरिंग investment का। तो मेरा आपको कहना यही है कि आप लॉन्ग टर्म के स्टॉक में आप भले investment करो या ना करो, लेकिन आपका जो व्यू है वो लॉन्ग टर्म का होना चाहिए। कैसे? कंपाउंडिंग, फिर आपका न्यू investment, जो स्टॉक है उसमें प्रॉफिट को री इन्वेस्ट करना है, विड्रॉ नहीं करना है। कम से कम तीन से लेके पाँच साल का लॉक इन आप अपने अपने मन में आप कर दीजिए और एक स्ट्रैटेजी के हिसाब से ही आपको काम करना है। अगर ये आप करोगे तो आपका जो फर्स्ट पार्ट है वो क्लियर हो जाएगा। ऑलराइट, सो मैं एक तो मेरी थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है, सर्दी अपना काम यहाँ पे कर रही है। ऑलराइट, और एक तो मैं अपने लोकेशन में भी नहीं हूँ, राइट, मैं एक ऐसी जगह पे हूँ जहाँ पे मैं अ, प्रभु भगवान ईश्वर के शरण में रह सकूँ एंड थोड़े से अपने पुण्य बढ़ा बढ़ा सकूँ। इसके लिए मेरा कैमरा आज यहाँ पे ऑफ रहेगा। थोड़ी सी आवाज़ आपको मेरी भारी लगेगी, उसके लिए कृपा करके मुझे क्षमा करिए। बट एक बार कंफर्म कर दीजिए, are you guys here with me? Just write M E in a comment section. Alright, अगर आप लोग यहाँ पे हैं मेरे साथ, just write M E in a comment section so that मुझे भी पता चले, क्योंकि बिकॉज मैं ऑफिस में नहीं हूँ ना, ऑफिस में मुझे क्लियरली दिख रहा है कौन है, कहाँ पे है, कितने लोग हैं, ऑनलाइन है, आपके मैसेजेस में सब देख पाता हूँ, लेकिन यहाँ पे थोड़ी सी मुझे दिक्कत हो रही है। बट आई होप आप अगर कमेंट में एम ई लिखोगे तो मुझे पता चल जाएगा कि हाँ आपको मेरी आवाज़ भी आ रही है and things are quite good. Alright, चलो तो आज का सेशन शुरू करते हैं। So the first part is we need to understand about the candlestick. <clears throat> देखो कैंडलस्टिक अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। कैंडलस्टिक के ऊपर आपने ढेरों आपने लेक्चर ऑलरेडी आपने देखे होंगे, मैंने भी कई सारे लेक्चर किए। कैंडलस्टिक के बारे में एक चीज़ मैं बहुत ही मैं क्लियर मैं बहुत ही ज़्यादा क्लियर मैं आपको बता दूँ, कैंडलस्टिक जो है ना ये बहुत ही साझा बहुत ही ज़्यादा सब्जेक्टिव चीज़ है। ऑलराइट, ये किसी स्पेसिफिक टाइम फ्रेम में बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। फॉर एग्जांपल डेली के टाइम फ्रेम पे आपके जो कैंडलस्टिक हैं ये बहुत अच्छा रिजल्ट देंगे। ऑलराइट, लेकिन अगर आप इसी कैंडलस्टिक को लेट से किसी और टाइम फ्रेम में, जैसे क्वार्टरली हो गया, हाफ ईयरली हो गया, ईयरली हो गया या क्वार्टरली हो गया, इस जगह पे शायद इसका जो परफॉर्मेंस है उतना अच्छा ना आए जितना आपको डेली में मिलता है। वो वो सेम अगर आप उसको नीचे लेके जाओगे 60 टाइम फ्रेम में थोड़ा सा और कम, 30 में थोड़ा सा और कम, 5 मिनट में थोड़ा सा और कम, 1 मिनट में और कम। ऑलराइट, अच्छा अभी तो मैं देख पा रहा हूँ कि इंटरनेट पे ट्रेंड है 3 मिनट के टाइम फ्रेम का। I have seen the three sorry two different time frame जिसको प्रमोट किया जाता है। एक है 3 मिनट का टाइम फ्रेम और अ, दूसरा है 7 मिनट का टाइम फ्रेम। ऑलराइट, तो मैंने बताया सर्दी अपना काम कर रही है, इसलिए इस सेशन करने में थोड़ी सी मुझे दिक्कत आ रही है। बट हाँ देखो, मैं ये नहीं कह रहा ये सही है गलत है, but this are the time frame जहाँ पे जो स्कैल्पर्स है, जो इंट्राडे ट्रेडर है, वो यहाँ पे अपनी स्ट्रैटेजी को टेस्ट और आजमाते हैं। ये टाइम फ्रेम सही है या गलत है मैं ये नहीं कहता, बट मुझे इतना पता है कैंडलस्टिक का सीधा कोरिलेशन है विथ योर प्रॉफिट। और अब ऑलराइट, मान लीजिए आपका एक टाइम फ्रेम है, ऑलराइट, एक टाइम फ्रेम, फिर हम देखते हैं आपके कैंडलस्टिक, ऑलराइट, और फिर हम देखते हैं आपका प्रॉफिट। ऑलराइट, जितना टाइम फ्रेम इंक्रीज करेंगे उतना कैंडलस्टिक की you know candlestick जो है वो परफॉर्म करना बंद कर देगा और आपके जो प्रॉफिट है वो इंक्रीज होना शुरू हो जाएंगे। और जितना बड़ा टाइम फ्रेम उतना बड़ा प्रॉफिट, सिंपल याद रखिए। जितना छोटा टाइम फ्रेम आप करोगे, हो सकता है कि आपकी जो कैंडलस्टिक है, ऑलराइट, उसका जो परफॉर्मेंस है अगेन वो आपका न्यूट्रल रहे और प्रॉफिट भी आपका जो है वो डिक्रीज हो जाए। लेकिन एक अगर आप पिवट टाइम फ्रेम अगर आप कंसिडर करें जहां पे कैंडलस्टिक का परफॉर्मेंस भी अच्छा है एंड प्रॉफिट भी अच्छा है, तो this is a win win scenario. Alright, this is kind of a speculation वाला scenario and this is kind of a yes if you are a pro trader आप ये कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे बताओ जितना टाइम फ्रेम बड़ा, अगर ये ये आपका फैक्टर अगर यहाँ पे है।
तो यहाँ पे मेरा जो टाइम फ्रेम से मेरा मतलब यहाँ पे है वो है आपका वीकली वाला टाइम फ्रेम और मंथली वाला। ऑलराइट, ये वाला जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं this is my time frame which is a daily. Alright, और यहाँ पे ये वाला जो टाइम फ्रेम है this is let's say 5 minute और इससे कम टाइम फ्रेम वाले कोई भी। ऑलराइट, तो आप, आप सभी से मेरा आग्रह ये होगा कि अभी के लिए देखो ये वाला जो डेली वाला टाइम फ्रेम है it is considered to be a pivot time frame. अब मान लीजिए कि आप कोई 15 मिनट पे देख रहे हैं तो थोड़ा सा रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो जो है वो डेली में आपका चेंज हो जाएगा, बट यहाँ पे आपकी जो एक्यूरेसी है, परफॉर्मेंस है, जो आपके रिजल्ट है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएंगे। इसीलिए कैंडल स्टिक को आपको समझना पड़ेगा कि कैंडल स्टिक को आप हर एक जगह पे नहीं देख सकते। जैसे आप यहाँ पे इसको वीकली में, मंथली में, अब कुछ लोग जैसे मैंने see I know a lot of mentors जो सिर्फ वीकली में और मंथली में एनालिसिस करते हैं और उनका एनालिसिस सही भी होता है। There is nothing wrong in doing the analysis in weekly and monthly. एक सिंपल उदाहरण देता हूँ, अगर हम कैंडल स्टिक की हम बात करते हैं तो कैंडल स्टिक के अंदर one of the smallest candle stick जो है वो डोजी है या आपके, अ, स्पिनिंग टॉप या बॉटम है। ऑलराइट, अब ये जो कैंडल स्टिक है ये भले कितनी छोटी क्यों ना हो, इसका जो हाई एंड लो का जो डिस्टेंस होगा ना ये approximately in a weekly time frame ये 5% के आसपास होगा वीकली में। ऑलराइट, और अगर आप इसको मंथली में अगर आप देखने जाओगे तो ये हो सकता है कि ये 10% के आसपास भी हो। अब सिंपल स्ट्रैटेजी है, मान लीजिए नीचे आया, मैंने एक डोजी देखा, डोजी का हाई मैंने प्लॉट किया, इसके हाई क्रॉस करने पे मैं बाय करूंगा, लो क्रॉस करने पे मैं यहाँ पे, अ, स्टॉप लॉस, अ, सेल कर दूंगा एंड वाइस वर्सा मैं स्टॉप लॉस लगा दूंगा। अगर आपने यहाँ पे बाई किया, लेट्स से इस जगह पे आपने बाई का एक फ्यूचर लॉट यहाँ पे लिया और अगर आपकी जो कैंडल स्टिक की साइज है वो 7% आ गई और आपकी स्ट्रैटेजी जो है वो कहती है कि क्लोजिंग बेसिस, ऑलराइट, तो 7% तो मिनिमम स्टॉप लॉस हो गया, this can increase up to 10%। अब देखो 10% का स्टॉप लॉस अगर आप ट्रेड में रखोगे, ऑलराइट, और हर एक ट्रेड अगर आप इसी तरीके के करोगे तो यू विल मेक मनी। लेकिन कोई ट्रेड वीकली का, कोई ट्रेड मंथली का, कोई ट्रेड डेली का करोगे तो ये स्ट्रैटेजी वर्क नहीं करेगा। इसके लिए you need to be very very much specific कि अगर मैं डेली में मैं करता हूँ तो मैं डेली में ही कंटिन्यू करूँ, फिर मैं अपना टाइम फ्रेम ना मैं बढ़ाऊंगा ना मैं घटाऊंगा। अगर हम वीकली मंथली में करते हैं तो I will just do in this time frame only. Basically आपको जो अपना स्किल है, जो आपका हुनर है, जो आपका यू नो एनालिटिकल आपकी, अ, जो, अ, आई वुड से स्ट्रेंथ है, उसको किसी एक स्पेसिफिक टाइम फ्रेम पे आपको फोकस करना पड़ेगा। और मैं यहाँ पे रेकमेंड अभी के लिए मैं सबको यही करता हूँ कि कृपा करके देखो, अगर डेली के ऊपर के टाइम फ्रेम में अगर आप मास्टर हो तो प्लीज़ अपने आप को, अ, यू नो, अ, लेट डाउन मत करिए, नीचे मत आइए, ऑलराइट। लेकिन अगर आप डेली के नीचे किसी भी टाइम फ्रेम में एनालिसिस, होमवर्क, स्ट्रैटेजी वगैरह अगर आप सीखते भी हो, क्योंकि मैं देखता हूँ बहुत सारी स्ट्रैटेजी, इवन मेरी भी कई सारी स्ट्रैटेजी जो है ना वो 15 मिनट के अंदर ही मैं शेयर करता हूँ। तो अगर if you are in any time frame which is less than, uh, you know daily 60 हो गया, 30 हो गया, 15 हो गया, 5 हो गया, तो आपका फोकस क्या होना चाहिए? आपका जो फोकस है वो यहाँ पे डेली के टाइम फ्रेम का होना चाहिए, because this is the ultimate saviour.
डेली का टाइम फ्रेम ही आपका सेवियर है। हमें लगता है कि technical analysis से आ, मेरे किस्मत के दरवाजे खुल जाएंगे। technical analysis ये एक दरवाज़ा है, सिर्फ एक दरवाजे से आपके किस्मत के दरवाजे नहीं खुलेंगे, आपको सैकड़ों दरवाजे खोलने पड़ेंगे और उसमें से एक है आपका यू नो टाइम फ्रेम। तो टाइम फ्रेम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। technical analysis में तो टाइम फ्रेम की जो इंपॉर्टेंस है वो इंडिकेटर, ऑसिलेटर, टूल से भी ज़्यादा है। ऑलराइट, मैंने कहीं देखो एक सिंपल मैं बताऊं, आप एक इंडिकेटर लगा दो जिसका नाम है मूविंग एवरेज। इस दुनिया में कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं होगा जिसको मूविंग एवरेज के बारे में नहीं पता होगा। अगर आपने यहाँ पे मूविंग एवरेज लगा दिया, मूविंग एवरेज अगर आप डेली के टाइम फ्रेम में देखोगे तो आपको cross up and cross down जो है, ऑलराइट, ये आपको once and twice in a month मिलेंगे अगर आपने फिफ्टी फाइव की एम ए अगर आपने लगा दी। लेकिन यही अगर आप पंद्रह मिनट में अगर आप जाओगे तो एवरी सेकेंड और थर्ड डे, ऑलराइट, आपको यहाँ पे cross up and cross down आपको मिलेगा। तो आपकी फ्रीक्वेंसी कितनी ज़्यादा बढ़ जाती है। When your frequency is increasing, your risk to reward ratio, your profit probability, your R N R, everything will change. Alright, तो इसलिए इंडिकेटर, ऑसिलेटर, टूल, कैंडलस्टिक, ये सारी चीज़ें डिपेंडेंट है एक सबसे मास्टर चीज़ के ऊपर, वो है आपका time frame. Alright, so I I wish all of you just write T F in a comment section अगर आप समझ पा रहे हो the importance of time frame. अगर आपको लग रहा है कि हाँ मैं टाइम फ्रेम के बारे में थोड़ा सा डिटेल में मैंने आपका समय लिया लेकिन मैंने आपको अच्छी जानकारी दी, then just write T F in a comment section. मैं जैसे मैं समझ पा रहा हूँ ज़्यादा लोग आज यहाँ पे सेशन में नहीं होंगे क्योंकि मकर संक्रांति है एंड गुजरात में तो सभी लोग अभी तो छत के ऊपर होंगे, अपनी पतंग उड़ा रहे होंगे, लेकिन फिर भी आप लोग आए उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब जो लोग ऑनलाइन हैं जो मुझे देख रहे हैं, I insist all of you just write T F in a comment section, यानी टाइम फ्रेम की इंपॉर्टेंस को अगर आप लोग एग्री करते हो, समझते हो एंड आप मेरी बात को मानते हो तो just write T F in a comment section so that मुझे भी पता चले। ऑलराइट, चलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जैसे मैंने आपको कहा कि थोड़ी सी सर्दी अपना काम कर रही है तो बीच बीच में आपको मैं अपना माइक जो है वो म्यूट में कर दूंगा एंड uh, मैं अपने शरीर के अंदर जो बन रहे जो कफ है उसको मैं कंट्रोल करने की मैं कोशिश करूंगा। So let's try to understand about the candlestick. देखो कैंडलस्टिक में जहां तक मुझे याद है ना, there are more than 100 candlestick pattern, 100 से ज़्यादा कैंडलस्टिक पैटर्न है। अब जितने भी कैंडलस्टिक पैटर्न है इसको आप सिंगल कैंडलस्टिक पैटर्न, फिर आप यहाँ पे इसको डबल कैंडलस्टिक पैटर्न, फिर यहाँ पे आप इसको ट्रिपल कैंडलस्टिक पैटर्न, फिर यहाँ पे आप इसको फोर कैंडलस्टिक पैटर्न एंड फिर उसके बाद five and more candlestick pattern, ये इस तरीके से डिवाइड होती है। अब ये जो कैंडलस्टिक डिवाइड होती है इसको आगे चल के और तीन कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है। एक जो है ये आपका ट्रेंड कंटिन्यूएशन, ऑलराइट। दूसरा जो कैंडलस्टिक का प्रकार है वो है ट्रेंड रिवर्सल, ट्रेंड रिवर्स का ये बताती है। एंड तीसरा जो प्रकार बताती है वो है आपका न्यूट्रल, ऑलराइट। तो अब आप बोलोगे सर कैंडलस्टिक जिसमें 100 से ज़्यादा कैंडलस्टिक पैटर्न है, single double triple four more, ये न्यूट्रल कंटिन्यूएशन, ये वो, इतने सारे याद रखने की ज़रूरत है। तो देखो I I think answer is no, alright, क्योंकि इंग्लिश में कहावत है jack of all master of none. तो हमें ये नहीं करना है, हमें यहाँ पे सिर्फ एक ही चीज़ करनी है, वो ये है कि जो इंपॉर्टेंट कैंडलस्टिक है, जैसे मान लीजिए ट्रेंड कंटिन्यूएशन की एक दो सीख लिए, ट्रेंड रिवर्सल की एक दो सीख लिए और ट्रेंड न्यूट्रल ट्रेंड की एक दो सीख लिए, तो इतना हमारे लिए इनफ है। तो उसी को ध्यान में रखते हुए there are certain candlestick pattern जो मैं आपको यहाँ पे शेयर करना चाहता हूँ, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपको सिर्फ और सिर्फ फोकस करना चाहिए हैमर, इन्वर्टेड हैमर पे, doji, spinning top, spinning bottom, ये एक ही चीज़ है। डोजी यानी क्या, ये जो है इसको डोजी कहते हैं। स्पिनिंग टॉप यानी क्या, जिसके अंदर छोटा सा बॉडी हो, इसको स्पिनिंग टॉप कहते हैं। अगर आप ट्रेंड के बाद बना तो इसको स्पिनिंग टॉप कहते हैं और डाउन ट्रेंड के बाद बना तो इसको स्पिनिंग बॉटम कहते हैं। आ, ये तीनों की तीनों जो है ना, ये इसकी जो साइज़ है ना, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, छोटी साइज़ की होनी चाहिए, बहुत बड़ी नहीं। जैसे मान लीजिए अगर ये है, इसको आप डोजी कहेंगे, लेकिन अगर यही कैंडल बड़ी बन गई तो ये लॉन्ग लेग डोजी हो जाता है। तो हर एक कैंडल स्टिक का एक विचार होता है जिसको प्रॉपर्टी कहते हैं, हर एक कैंडल स्टिक का एक नेचर होता है जिसे प्रॉपर्टी कहते हैं, हर एक ट्रेंड का एक you know एक सिद्धांत होता है जिसे प्रॉपर्टी कहते हैं। तो यहाँ पे कैंडल स्टिक बदली तो आपकी प्रॉपर्टी चेंज हो गई। जैसे doji, spinning top and spinning bottom, ये तीनों का ऑलमोस्ट सेम है, 80% इसकी प्रॉपर्टी सेम है, ऑलराइट। तो आप इसको तीनों को एक ही यहाँ पे रख सकते हैं, ऑलराइट। अब ये जो डोजी वगैरह हैं ये आपके न्यूट्रल कैंडल स्टिक है। न्यूट्रल यानी ना ये तेजी बताती है ना ये मंदी बताती है, न्यूट्रल यानी ये एक दर्शाती है पॉज, ऑलराइट। और मैं अपने जीवन में मैं कह सकता हूँ कि डोजी जो है इस इसने मुझे आ, मुझे इस मुकाम तक पहुँचने में डोजी कैंडलस्टिक ने मेरा बहुत मदद की। हैमर, इन्वर्टेड हैमर, ये कैंडलस्टिक में मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, लेकिन ये जो कैंडलस्टिक पैटर्न ये सब्जेक्टिव है, ऑलराइट। हैमर, इन्वर्टेड हैमर हर जगह आपको दिखे तो काम नहीं करना है। जैसे मान लीजिए ये वाली कैंडलस्टिक है, ये भी हैमर है, ये वाली कैंडलस्टिक है, ये भी हैमर है, तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सी वाली कैंडलस्टिक पे आपको, कौन सी हैमर पे आपको इन शॉर्ट काम करना है। जैसे मैंने देखा है स्कैल्पर को इस तरीके की छोटी जो डोजी है ये बहुत पसंद है, ऑलराइट। अब मैं अपने पेड सेशन में कहता हूँ कि ये बच्चों के खेलने की डोजी है, ऑलराइट। अब बच्चों के खेलने की डोजी से आप दीवार में आप यू नो कील नहीं गाड़ सकते, आपको दीवार में कील गाड़नी है तो आपको बड़ी आपको हैमर या इन्वर्टेड हैमर चाहिए। तो बिल्कुल इस तरीके से अगर आपको सिर्फ खेल करना है तो आप ये छोटी you know hammer, inverted hammer का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इनफैक्ट अगर आपका टाइम फ्रेम छोटा है तो छोटी ही बनेगी, बड़े टाइम फ्रेम में छोटी नहीं बन सकती और छोटे टाइम फ्रेम में बड़ी नहीं बन सकती। इसीलिए again everything is completely dependent on time frame.
ऑलराइट, तो फिर भी हमें क्या याद रखना है, हैमर, इन्वर्टेड हैमर, ये जो है, ये दोनों कैंडलस्टिक जो है ये आपको ट्रेंड रिवर्सल यहाँ पे बताती है। फिर ये जो डोजी वगैरह जो कैंडलस्टिक है, सॉरी, ये आपको एक न्यूट्रल आपका व्यू यहाँ पे रखती है। Inside bar and outside bar ये एक ट्रेंड कंटिन्यूएशन की निशानी है। ऑलराइट, ट्रेंड कंटिन्यूएशन की निशानी है। इनसाइड बार, आउटसाइड बार आगे चल के ये बुलिश एंड बेरिश एंगल्फिंग के अंदर एंड पियर्सिंग कैंडलस्टिक पैटर्न के अंदर बदलती है। तो ओवरऑल ये आप इसको वन, इसको आप टू और इसको आप यहाँ पे थ्री कह सकते हो, और ये वाली जो है आप इसको थ्री पॉइंट वन कह सकते हो, क्योंकि inside bar and outside bar आगे चल के जब ये, ये जो पेड़ है इसकी शाखाएं बढ़ती है तभी जाके ये बुलिश एंड बेरिश एंगल्फिंग बनता है, ये अलग नहीं है। Alright, in fact bullish and bearish engulfing जो है ये इनसाइड एंड आउटसाइड बार का ही पार्ट है। तो अगर आप एंगल्फिंग, कोई भी एंगल्फिंग पैटर्न को आप इनसाइड बार या आउटसाइड बार ही अगर आप नाम दोगे तो टेक्निकली वो सही है, वो गलत नहीं है। ऑलराइट, अब ये सारी चीज़ों का, ये सारे कैंडलस्टिक का एनालिसिस करो सिर्फ और सिर्फ डेली टाइम फ्रेम के अंदर। कंफर्मेशन, देखो मैं ऑलवेज बिलीव करता हूँ कुछ, कुछ पैटर्न है ना बहुत काम के हैं। जैसे मान लीजिए स्टॉक मेरा ऊपर गया, नीचे रुका, इधर इसने ये ऐसे इसने सेम हाई यहाँ पे बन गया, तो ये मेरा डबल टॉप बन गया। अब यहाँ पे मान लीजिए कोई doji, hammer, inverted hammer, shooting star हो गया, इनसाइड बार आउटसाइड बार हो गया, this is now the key point. अब ये की पॉइंट है। अब ये ऊपर बढ़ते बढ़ते डोजी बन गया, ये सारा, ये सारा ये क्या है, time pass. Alright, this is called a time pass. लेकिन when you have a confirmation, double top and double bottom is what, this is give you confirmation. बिना कन-, अ, ये देखो मेरी, मेरे हर एक सेशन में मैं कहता हूँ, a trade without confirmation is like a suicide. Alright, तो बिना कंफर्मेशन के ट्रेड नहीं करना है। तो कंफर्मेशन किस चीज़ का, हैमर, इन्वर्टेड हैमर, ये कैंडलस्टिक का, वो कंफर्मेशन कहाँ पे चाहिए, सिर्फ और सिर्फ डबल टॉप डबल बॉटम पे। यही कंफर्मेशन हमारे काम के हैं, इसके अलावा कोई काम के नहीं है। जैसे मैं रिसेंटली मैंने आ, कुछ देखा मैंने आ, इसमें आपके स्टॉक में लाइक अ डॉक्टर रेड्डी। ऑलराइट, मैं आपको बताता हूँ डॉक्टर रेड्डी, ये, ये इसको मैं यहाँ पे मैं देख रहा था पिछले दिनों में। अगर आप यहाँ पे देखो तो जस्ट लुक एट दिस, ये मेरा एक रेजिस्टेंस है। मैं सारा पहले ये हटा दूँ यहाँ पे, मैं बॉलिंजर बैंड भी मैं यहाँ पे साइलेंट कर देता हूँ। मैं बताने वाला हूँ आपको बॉलिंजर बैंड आज इस सेशन में, डू नॉट वरी, लेकिन अभी के लिए मैं इसको साइलेंट कर देता हूँ। अब देखो मेरे लिए ये, ये आप यहाँ पे देखो इस जगह पे, ऑलराइट, अगर आप यहाँ पे देखो ये एक रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस लिया, फिर ब्रेकआउट आया और उधर ही इसने एक डोजी बना दिया। एंड आई वाज लाइक कि अरे यार ये तो काम का डोजी है, ये बेकार का तो डोजी है नहीं। ऑलराइट, अब यहाँ पे ये, ये अकेला जो कैंडलस्टिक है इसको आप क्या बोलोगे, डोजी। ये तीनों को मिला के आप क्या बोलोगे यहाँ पे, आप इसको इवनिंग स्टार बोल सकते हो, मॉर्निंग स्टार बोल सकते हो। ऑलराइट, नीचे से ऊपर जाता है तो मॉर्निंग स्टार, ऊपर से नीचे जाता है तो इवनिंग स्टार। तो again this is a trend reversal candlestick pattern. तो यहाँ पे मेरे लिए क्या इंपॉर्टेंट, देख, देखो मुझे यहाँ पे क्या मिला, मुझे यहाँ पे मिला डोजी, ये वाला, ये डोजी मेरे काम का है, ये वाला। ऑलराइट, अब ये जो डोजी है मुझे कहाँ पे मिला, मुझे डबल टॉप पे मिला, काफी अच्छी बात है। क्या ये डबल टॉप इतना अच्छे काम का है? तो आंसर इज नहीं, ये इतना काम का नहीं है। अगर ये डबल टॉप थोड़ा सा और बनता ना तो ये मेरे और काम का होता। अब आप बोलोगे सर डबल टॉप में भी कैटेगरी है, हाँ, ऑलराइट। तो मल्टी डेज का डबल टॉप, मल्टी मंथ का double top and multi year का डबल टॉप, ये सारे इंपॉर्टेंट है। एक आपको स्टॉक बताता हूँ, आपको वो नाम सुन के ही आपके शरीर में बिजली बनने लग जाएगी, क्योंकि ये कंपनी का काम ही है बिजली बनाना, ऑलराइट, विंड मिल के आधार से। तो अगर आप इस स्टॉक को ध्यान से देखोगे तो मैं आपको लेके जाना चाहता हूँ यहाँ पे इस जगह पे, ऑलराइट। अब ये देखो, यहाँ पे इस जगह पे ये जो स्टॉक है 2022 का इसका रेजिस्टेंस है, इसको 2023 में इसने ब्रेक करने की इसने कोशिश की, alright. Now this is called a multi year का डबल टॉप। इसको क्या कहते हैं? मल्टी ईयर का डबल टॉप। ये काफी अच्छा माना जाएगा, ऑलराइट। अगर मल्टी ईयर का अगर आपका ब्रेक होता है तो ये काफी अच्छा माना जाए-, जाएगा, ऑलराइट। तो इसीलिए कंफर्मेशन भी किस चीज का देखो, कंफर्मेशन भी अच्छा देखो, ऑलराइट, कमजोर कंफर्मेशन मत देखो। जैसे यहाँ पे इस जगह पे ये जो ब्रेकआउट यहाँ पे मिला है, ऑलराइट। अब देखो सुजलॉन जिसको देखना है देख लो। अब ये स्टॉक का जो प्राइस है वो है 44। इसने एक मल्टी मंथ का, सॉरी इसको मल्टी मंथ नहीं कहेंगे, इसको मल्टी वीक कहेंगे। मल्टी वीक का इस स्टॉक ने अभी ब्रेकआउट यहाँ पे दिया है at the price of 44, alright. अभी 44.70 चल रहा है अप्रोक्सीमेटली। तो 44.70 पे आप इसको ब्रेकआउट कंफर्म मान सकते हैं। If I am a trader, alright, I will keep my stop loss somewhere around this. 34 मेरा स्टॉप लॉस होगा। What could be my target? My target would be very very much simple, 150%, alright, 150% from this level. कैसे? फिबोनाची का रिट्रेसमेंट, सिंपल, कोई लॉजिक नहीं, ऑलराइट। आप यहाँ पे फिबोनाची का रिट्रेसमेंट जो है उसको आगे एक्सटेंशन के तौर पे आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो this is this is a type of a method जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हो ट्रेडिंग के लिए, एनालिसिस के लिए। और एक स्टॉक मैं आपको बताता हूँ जो रिसेंटली मैंने देखा और उसका नाम है शिप्ला, ऑलराइट। फार्मा में आप देखोगे रिसेंट, मैं कभी फार्मा के एग्जांपल नहीं देता, लेकिन अभी मैं आपको फार्मा के एग्जांपल दे रहा हूँ, ध्यान से देखो। देखो मेरे लिए ये जो स्टॉक है इसके लिए इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि एक रेजिस्टेंस था बहुत अच्छा, ऑलराइट। वहां से शिप्ला ने क्या गिरावट दी, बहुत जबरदस्त। अब इस तरीके की जो कैंडल स्टिक है ना, ये रेड वाली, ये बड़ी रेड वाली, ऑलराइट, इस तरीके की big candle stick, big candle जो है ना मुझे बहुत ज्यादा पसंद है, बहुत मतलब बहुत ज्यादा। और उसमें भी अगर ये जो कैंडल स्टिक रेड वाली बनी तो ये मेरे लिए हाई प्रोबेबल सेटअप माना जाएगा, ऑलराइट। अगर ये ग्रीन वाली यहाँ पे बनती है तो ये मेरे लिए लो प्रोबेबल होता है, ऑलराइट। तो मैं जब भी ये एवरी डे का मेरा होमवर्क होता है, top gainer and top loser जो है ना, उसमें मैं लूजर को हमेशा देखता हूँ। ऐसा स्टॉक जिसने 7 8 10% का एक दिन के अंदर गिरावट दिया हो, एंड अगर वो स्टॉक निफ्टी 50 और निफ्टी 100 का पार्ट हो तो, तो भाई साहब वहां पे पैसे बनाने की अपॉर्चुनिटी बनेगी बनेगी। एक स्टॉक और एक मैं शेयर करता हूँ, पॉलीकैब, ऑलराइट। इसको आप कोई इसको खरीदना नहीं, खरीदना है तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की राय ले लो, लेकिन मेरा जो मानना है वो बहुत ही सिंपल है। मैं तो बहुत ही फ्रैंकली मैं आपको यहाँ पे कह रहा हूँ।
ऑलराइट, मैं पेपर ट्रेड में मैं इसको देखने वाला हूँ। ये मेरा रेंज यहाँ पे बन गया। ऑलराइट, ये मेरा रेंज यहाँ पे बन गया। ऊपर 4000 को क्रॉस करेगा तो आई विल बी हैप्पी, और नीचे यहाँ पे 3800 को जैसे ही ये ब्रेकडाउन देगा तो यहाँ पे I am interested to do a stock S I P. Alright, इसको यहाँ पे बाई करो। अब बाई क्यों करना है, क्योंकि ये जो स्टॉक है, ऑलराइट, इसका जो सी ए जी आर है ये इट इज़ 12% प्लस। ये अभी तो मैं नहीं जानता कितना इसका गिर चुका होगा, शायद ये 10% के पास आ चुका होगा या और गिरा होगा, लेकिन this is a kind of opportunity जिसको आपको कैच करना चाहिए। प्रॉब्लम क्या है, इनकम टैक्स ने रेड किया। ऑलराइट, इनकम टैक्स ने रेड किया, ये सारी चीज़ें आपकी धीरे धीरे यहाँ पे डाइल्यूट हो जाएगी। क्यों? क्योंकि कंपनी पैसा कमा रही है, that is more important. Company ने टैक्स की चोरी की ना, ठीक है चोरी की, उसका जो कानूनी जो रास्ता होगा वो निकाल लेंगे। कंपनी बंद तो नहीं हुई हो ना, ऑलराइट, कोई फ्रॉड तो नहीं हुआ है ना। यहाँ पे आपने टैक्स नहीं भरा, टैक्सेशन का जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पे, अ, सूनर एंड लेटर वो यहाँ पे डिस्काउंट हो जाएगा। और ये स्टॉक अगर आप अभी देखोगे, अभी अगर आप इस स्टॉक को देखोगे तो the stock is available at a beautiful discount of 33%। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है ये स्टॉक। डिस्क्लोजर दे दूं, हो सकता है कि ये मेरे पोर्टफोलियो में हो या आगे आने वाले दिनों में मैं इसको ऐड करूं। ऑलराइट, लेकिन ये कोई बाइंग या सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है। मैं आपको सिर्फ ये बता रहा हूँ कि जब भी कोई स्टॉक गिरता है, ऑलराइट, तो उसको देखो। अब मान लीजिए यहाँ पे गिर रहा है और ये वाला जो लेवल है, अगर ये कोई पुराना सपोर्ट निकला मल्टी मंथ या मल्टी वीक या मल्टी ईयर का, तो, तो और अच्छा। अब थोड़ा सा हमारा इसमें, अ, दुर्भाग्य है कि ना ये जहाँ पे ये स्टॉक रुका है ना ये मल्टी मंथ मल्टी ईयर का कोई कंफर्मेशन नहीं है। अगर ये स्टॉक मुझे यहाँ पे मिलता ना, यहाँ पे इस जगह पे, अरे भाई साहब दबा के इसके अंदर कुछ काम किया जा सकता था। बट ओवरऑल मेरा इंटेंशन ये है कि आप यहाँ पे एवरी डे, ऑलराइट, मैंने आपको वीकली होमवर्क का मैंने आपको वीडियो मैंने शेयर किया था। अब आपको डेली होमवर्क की बात यहाँ पे मैं कर रहा हूँ। रोज आपको होमवर्क क्या करना चाहिए, ऐसे स्टॉक देखो जो आज गिरे हो जोरदार। देखो कॉर्पोरेट एक्शन के कारण बढ़े हुए या गिरे हुए जो स्टॉक है उसको नहीं देखा जाता। जैसे आप यहाँ पे कोचिन शिपयार्ड को देखोगे, कोचिन शिपयार्ड जो है आपको याद हो, कोचिन शिपयार्ड जो है इसने अभी स्प्लिट दिया था टेन इज टू फाइव का, एंड टेन इज टू फाइव का स्प्लिट जिस दिन दिया उसी दिन ये ऑलमोस्ट 18% ऊपर था। ऑलराइट, ये काम का नहीं है, this is not good. Alright, तो ये, ये आप देखो, any price action which is happen because of the corporate action it is not good. ये मैंने, अ, वीकली मीटअप में मैंने कहा था हमारे पेड क्लाइंट को कि ये, ये सही नहीं है, ये, ये इस, इस तरीके के पैटर्न सही नहीं है। ऑलराइट, और ये होते हुए दिख रहा है, ये स्टॉक गलत है ऐसा नहीं कह रहा हूँ, ये पैटर्न गलत है। अब ये पैटर्न अगर गलत है तो क्या होगा, स्टॉक धीरे धीरे डाइल्यूट करेगा, थोड़ा सा इधर उधर खेल करेगा, अपने वो वेटेड एवरेज को सुधारेगा, वेटेड एवरेज जिस जिस दिन आपकी सुधरी उस दिन ये वापस से फायर करेगा। तो this is a stock which you can keep, uh, in your watch list, लेकिन ये अभी हमारे काम का नहीं है। तो कैंडलस्टिक में आपको देखना पड़ेगा दोस्तों, हर एक कैंडलस्टिक हर एक जगह पे, ये कोई यहाँ पे आपको कोई रॉकेट साइंस आपको नहीं देगा। हर एक कैंडलस्टिक हर एक जगह पे आपको कोई ज़बरदस्त आपको कोई पैसा बनाने की अपॉर्चुनिटी नहीं देगा।
हैमर कितनी भी अच्छी हैमर क्यों ना हो, हर एक स्टॉक में इसके काम करने का जो तरीका है वो अलग होगा, परफॉर्मेंस, रिजल्ट, प्रॉपर्टी सब कुछ अलग होगा। इसके लिए सिर्फ और सिर्फ कैंडलस्टिक नहीं देखना, कैंडलस्टिक का इस्तेमाल आपको करना है सिर्फ और सिर्फ कंफर्मेशन के लिए। नाउ कंफर्मेशन क्या देखें, M2B2। मुझे लगता है कि इस दुनिया में M2B2 से बेहतर कोई चीज़ हो नहीं सकती। M2B2 के ऊपर मैंने इतने लेक्चर किए हैं दोस्तों, genuinely I am saying it is beautiful. मतलब one of the best concept which you can use if you haven't learn any professional strategies. Free में अगर पैसा बनाना चाहते हो, किसी भी मेंटोर को एक पैसा भी देना नहीं चाहते, कोई आपको पेड स्ट्रेटजी में इंटरेस्ट नहीं है, M2B2 definitely आपकी उम्मीदों के ऊपर खरा उतरेगा। M2B2 यानी क्या, बहुत ही सिंपल, दो बॉलिंजर बैंड लगाने हैं, ऑलराइट। M2B2 यानी क्या, Mitul Mehta's Bollinger बैंड। मैंने थोड़ा सा अपना उसमें एक क्रेडिट लेने की कोशिश की है, टू बी वेरी ऑनेस्टली मैं आपको बताऊं, क्योंकि जॉन बॉलिंजर भाई साहब तो एक ही बैंड लगाने का कहते थे। अब मैं दो बैंड में यहाँ पे लगाता हूँ। एक जो बैंड लगाया वो मैंने 20 और 1 का मैंने यहाँ पे लगाया, और दूसरा जो बैंड है वो आपके डिफ़ॉल्ट वैल्यू का है। वन मिनट, हाँ, दूसरा जो है दैट इज 22। तो मैंने दो बैंड यहाँ पे लगाए, एक है 20 और 2 का, और एक है मैंने लगाया 20 और 1 का। ऑलराइट, सिंपल, यहाँ पे कोई रॉकेट साइंस नहीं है, इसमें कोई मैंने अलग से कुछ ऐसा पैरामीटर नहीं लगाया। 20 और 2 जो है ये डिफ़ॉल्ट है, मैंने 20 और 1 और एक मैंने यहाँ पे जोड़ दिया, जिससे मुझे यहाँ पे थोड़ा सा बेनिफिट मिला। अब मैं यहाँ पे इसको ध्यान से देखो, अब, अब आपका जो थोड़ा सा काम है, जो मेहनत है, वो अब आपको यहाँ पे दिखेगा। आप जिस स्टॉक में ट्रेड करना चाहते हो, ऑलराइट, जिस भी स्टॉक में ट्रेड करना चाहते हो उस जगह पे, अच्छा और एक चीज़ आप लगा सकते हो, ऊपर आपने यहाँ पे दो बॉलिंजर बैंड आपने लगा दिया, नीचे यहाँ पे आप यहाँ पे BBW लगा दो। BBW यानी क्या, बॉलिंजर बैंड का विड्थ, ऑलराइट। तो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो कि इस जगह पे विड्थ बहुत ज़्यादा है ना, जितना विड्थ ज़्यादा उतना ये वैल्यू ऊपर होगा, ऑलराइट। यहाँ पे देखो बॉलिंजर बैंड का विड्थ कम है ना, तो ये वैल्यू नीचे आएगा। तो हमारे लिए काम की चीज़ क्या है, देखो सिंपल याद रखो, अगर जितना ऊपर इसका BBW का वैल्यू होगा उसका मतलब ये ट्रेंड आपका आ गया, मतलब इसमें जो खेल होना था हो गया। जितना नीचे इसका मतलब अब नया पैसे बनाने की अपॉर्चुनिटी। सिंपल आपको कैलकुलेट, सिंपल उदाहरण मैं देता हूँ, जितना नीचे होगा वो आपकी एंट्री को प्रमोट करेगा, जितना ऊपर होगा वो आपके एग्जिट को प्रमोट करेगा। यानी जितना नीचे मिले वहां पे आप समझिए नया बाई या नया सेल करने की अपॉर्चुनिटी, जितना ऊपर मिले यानी एग्जिट करने की अपॉर्चुनिटी। तो आप कोई भी स्टॉक देख रहे हो उसका, अच्छा आप BBW को कंपेयर किससे करोगे, उसी स्टॉक से करोगे, आपको किसी और स्टॉक से करने की जरूरत नहीं है। जैसे ये जो स्टॉक है देखो, यहाँ पे मैंने क्या किया, पिछले एक साल का मैं यहाँ पे देख रहा हूँ कि 2023 से आ गया, बराबर। अब 2023 में देखो आप देखो इस, इस जगह पे जब जब ये इस जगह पे आया है इसकी वैल्यू घटी है, और जब जब ये इस जगह पे आया है तो इसकी वैल्यू जो है वो बढ़ी है। तो सिंपल आप इसको एक हॉरिजॉन्टल लाइन आप यहाँ पे प्लॉट कर दो, आपको किसने रोका है, इधर आप एक हॉरिजॉन्टल लाइन आप इधर लगा दो और एक आप हॉरिजॉन्टल लाइन आप इधर लगा दो। अब जब कभी भी आपका स्टॉक इस जगह पे आए तो कसम खा लीजिए अपने पड़ोसी की कि आप वहाँ पे कभी भी फ्रेश बाय नहीं करेंगे। ऑलराइट, वहाँ पे आप आपके पास अगर पोजीशन है तो एग्जिट के बारे में सोचेंगे, लेकिन नया बाय नहीं करेंगे। और इस जगह पे जब भी आता है, ऑलराइट, आप यहाँ पे ये जो बॉटम वाला पार्ट है इस जगह पे जब भी आए तो आप अपने पड़ोसी की फिर कसम खा लीजिए कि इस जगह पे आप एग्जिट नहीं करोगे, इस जगह पे आप एंट्री के बारे में सोचोगे। ऑलराइट, तो इस तरीके से बीबीडब्ल्यू में काम किया जाता है। और जितना ऊपर जाए, ऑलराइट, ये, ये तो क्या है, ये free money, you can call this as a free money. Alright, अब यहाँ पे जितना ऊपर जाए ये आपको प्रॉफिट देगा, जितना नीचे जाए ये आपको एंट्री की अपॉर्चुनिटी देगा। तो जो भी स्टॉक में आप ट्रेड करना चाहते हो, सिंपल आपको क्या करना है, आपको डेली के टाइम फ्रेम में जाना है, आपको वहाँ पे बॉलिंजर बैंड लगा लेनी है दो, एंड नीचे और एक चीज़ आपको लगानी है which is called a Bollinger band W. Alright, W में हमने क्या देखा, नीचे जाता है तो ये आपको एंट्री का आपको एक विश्वास आपको दिलाता है, और ऊपर जितना जाता है ये आपको एग्जिट का एक आपको विश्वास दिलाता है। ऑलराइट, अब यहाँ पे बॉलिंजर बैंड में हमारे काम की चीज़ क्या है, बॉलिंजर बैंड में जब मेरा स्टॉक ट्रेंड में है, ऑलराइट, देखो कई बार होता है ना कि I am in a profit, लेकिन प्रॉफिट मतलब बुक करने की भी इतनी ज़्यादा चुल मची हुई होती है कि हम निकल जाते हैं। मान लीजिए इधर हम निकल गए और फिर ये स्टॉक फायर हो गया। ऑलराइट, तो यहाँ से आज से कसम खा लीजिए, जब भी आपका स्टॉक ये ऊपर वाले एरिया में हो, ऑलराइट, अगर ऊपर जाएगा तो ऊपर वाले एरिया में होगा, जब आपका जो स्टॉक है वो अगर मंदी में होगा तो ये नीचे वाले एरिया में होगा। ऑलराइट, याद रखिए। तो अगर ऊपर वाले एरिया में है तो प्रॉफिट बुक करने का आप यहाँ पे जल्दबाजी नहीं करेंगे, नीचे वाले एरिया में होंगे तो प्रॉफिट बुक करने का जल्दबाजी आपको नहीं करना है। आपको यहाँ पे एक ही चीज़ ध्यान रखनी है, ये जो बीच वाला एरिया है इसके अंदर स्टॉक का प्राइस आया तो ये आपको दर्शाता है L O M, loss of momentum. Alright, तो लॉस ऑफ मोमेंटम आपको नहीं देखना चाहिए, लॉस ऑफ मोमेंटम नहीं आना चाहिए। जैसे मान लीजिए एक उदाहरण के तौर पे अगर मैंने आ, एक कंफर्मेशन लिया, फॉर एग्जांपल निफ्टी ने यहाँ पे डबल टॉप का कंफर्मेशन मुझे इस जगह पे दिया, ऑलराइट, तो यहाँ पे मान लीजिए कि मैंने निफ्टी की पोजीशन बाई कर ली अप्रोक्सीमेटली 19,800 पे मैंने निफ्टी बाई कर लिया। ऑलराइट, अब बाई मैंने किया, बाई मैंने किया, अब मैं यहाँ पे जैसे ही इसने क्लोज किया ना इस, इस रेड वाले जोन के अंदर, तो यहाँ पे मैं एग्जिट करूंगा विच इज 21,250। अब मुझे बताइए इससे अच्छी कोई स्ट्रेटेजी आपको मिल सकती है क्या? ऑलराइट, अब और एक यहाँ पे आपको कंफर्मेशन मिल रहा है। अब यहाँ पे आप देखो इधर <clears throat> देखो कंफर्मेशन मैं आपको बता रहा बता रहा हूँ।
एक अच्छा सा ट्रेड मिल रहा है। यहाँ पे इस जगह पे, यहाँ पे आपके पास क्या कंफर्मेशन, सबसे पहला आपके पास कंफर्मेशन है डबल टॉप का, दूसरा आपके पास कंफर्मेशन है किस चीज़ का, बॉलिंजर बैंड विथ का। ऑलराइट, विथ आपका नीचे आ गया, नीचे यानी क्या, बाई। ऑलराइट, तो यहाँ पे आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है कि अगर एक मुझे ब्रेकआउट अगर यहाँ पे मिलता है अबाउट 22,050, ऑलराइट, ये मेरे लिए एक अच्छा संकेत माना जाएगा। और यहाँ पे ये जो कंसोलिडेशन वाला एरिया जहाँ पे मेरा बॉलिंजर बैंड का विड्थ है, ऑलराइट, इसको मैं as a trail stop loss में यहाँ पे लिख सकता हूँ। और अभी के लिए जो मेरा ट्रेल स्टॉप लॉस आ रहा है वो है 21,500। अब आप बोलोगे सर 500 पॉइंट का स्टॉप लॉस क्या है यहाँ पे, आप आपने कुछ भांग भांग तो नहीं पी ले उत्तरायण के दिन, ऑलराइट। तो देखो सिंपल मेरा तो नियम है, आ, बड़े पैसे कमाने हैं तो बड़ा रिस्क लेना पड़ेगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आप 50 पॉइंट का स्टॉप लॉस आप नहीं रख सकते तो 500 पॉइंट का रखो, नहीं, ऐसे नहीं करना है। धीरे धीरे आपका टारगेट यही होना चाहिए कि अभी मैं 50 पॉइंट के मैं 10 ट्रेड कर रहा हूँ, लेकिन आगे चल के मैं 500 पॉइंट का सिर्फ मैं एक ही ट्रेड करूँगा। आपका ये लक्ष्य होना चाहिए, क्योंकि बड़े पैसे यहाँ पे बनेंगे। ये क्या है, आपका इलेक्ट्रिक बिल का, आपके गैस का खर्चा निकालेगा, आपके पेट्रोल का खर्चा निकालेगा, इससे कोई आपका कोई बंगला गाड़ी घोड़ा गाड़ी नहीं बनने वाला। ऑलराइट, तो बंगला घोड़ा गाड़ी प्लेन हवाई जहाज, आपको हेलीकॉप्टर लेना है तो उसके लिए ऐसे ट्रेड आपको लेने पड़ेंगे। तो आपका लक्ष्य बड़ा होना चाहिए, आज नहीं तो कल लक्ष्य अगर रखेंगे बड़ा तो वो पूरा जरूर होगा। ऑलराइट, तो निफ्टी अभी एक बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी दे रहा है, आप इसको जरूर देखिएगा। एंड अगर आपको बीबीडब्ल्यू के बारे में और जानना है और M2B2 की मेरी स्ट्रैटेजी अगर आपको सीखनी है तो आप M2B2 लिख के मैसेज भेज दीजिए। एट द सेम टाइम अगर आप डोजी के बारे में भी सीखना चाहते हैं तो इसके ऊपर भी ऑलरेडी हमने लेक्चर्स किए हैं, उस लेक्चर्स को भी आप अगर यहाँ पे अटेंड कर लोगे तो डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। और आप ये मैसेज भेज दीजिए, मेरी टीम जो है वो आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दे देगी, आपको सारी जानकारी दे देगी और उसका इस्तेमाल करके आप इसको देख सकते हो। अच्छा, हमने ये M2B2 का स्कैनर भी बनाया, तो यहाँ पे देखो ये मेरे पास स्कैनर है। ऑलराइट, सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि दिस आर द स्टॉक जिसने एक ब्रेकआउट ऑलरेडी कंफर्म कर दिया 12 तारीख को, यानी पिछले शुक्रवार को। ऑलराइट, तो अगर आप ये स्कैनर अगर आप चाहते हो, ये स्कैनर आपको चाहिए, इसका इस्तेमाल करना चाहते हो, इस स्कैनर की ट्रेनिंग चाहते हो, तो आप एक्सएमएल लिख के हमारे व्हाट्सएप नंबर के ऊपर which is eight one four one eight three eight two double four, इसके ऊपर आप एक्सएमएल लिख के मैसेज भेज दीजिए। अ, हमारी जो टीम है वो एक्सएमएल स्कैनर की सारी की सारी जानकारी आप सभी को यहाँ पे दे देगी। Alright, it's a beautiful scanner, you can use it. और हाँ, अगर आप सारे लोग, अगर आप में से कोई भी फायर्स के अंदर जिन्होंने अपना अकाउंट ओपन किया है, तो फायर्स ने एक बहुत अच्छी चीज़ निकाली है which is called a Fyers journal. Alright, ये फायर्स जर्नल है, इसकी जो लिंक है मैं आप सभी के साथ में हमारी कम्युनिटी में मैं शेयर कर दूंगा। तो यहाँ पे आपको पता चलता है कि आपने क्या काम किया, कैसा किया। जैसे ये जनवरी महीने में आप देख सकते हो कि ऑलमोस्ट हर एक दिन I am in a profit, एक भी दिन यहाँ पे लॉस नहीं है और प्रॉफिट भी अच्छा खासा यहाँ पे दिख रहा है। ये जो अकाउंट है ये मेरा ओपन ट्रेड का अकाउंट है जिसके अंदर मैं ट्रेड करता हूँ in front of all the customers of Arihant M cube three point O. इसके अंदर अभी मेरी कुछ निफ्टी की पोजीशंस भी हैं, कुछ मेरे stocks भी हैं And if you have a capital of minimum 2 lakh, alright, और भविष्य में अगर आप और पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हो, ऑलराइट, तो आप यहाँ पे, अ, मेरे लाइव ट्रेड या मेरे ओपन ट्रेड आप यहाँ पे देख सकते हो, ऑलराइट। और मैंने कुछ लाइव सेशंस भी मैंने प्लान किए हैं, उस सब की भी आपको जानकारी चाहिए तो व्हाट्सअप में एक काम करिए, अरिहंत लिख के आप मैसेज भेज दीजिए। हमारा ये व्हाट्सअप नंबर है, ये पेड सर्विस होगी, ऑलराइट, ये फ्री सर्विस नहीं होगी। तो आप यहाँ पे अरिहंत लिख के मैसेज भेज दीजिए, अ, आप मेरे यहाँ पे ओपन ट्रेड जो है आप इसको देख पाएंगे। And in the mission 10 million, ये मेरा प्रॉमिस है to all the clients who are joining me in Arihant M cube 3.0 कि हम यहाँ पे, राइट, हम यहाँ पे 6 लाख को 6 करोड़ के अंदर हम कन्वर्ट करने वाले हैं और वो भी हम लाइव ट्रेड मैं करने वाला हूँ। ये ऑलरेडी मेरा शुरू हो चुका है, तो आप जब से जुड़ेंगे तब से आप मेरी जर्नी फ्रॉम 6 लाख टू 6 करोड़ आप देख पाएंगे। ज़्यादा जानकारी के लिए मैसेज कर दीजिए, my team will get back to you and they will give you all the information. Scanners भी यहाँ पे अवेलेबल हैं एंड फ्री स्ट्रैटेजीज भी अवेलेबल है, आप मैसेज भेज दीजिए, my team will get back to you. आज इस सेशन में आप लोग आए, जुड़े, मुझसे मिले, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। I am going to see you in the next session. Till then take care of your hard earned money and जय हिंद।